हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे स्वर, हिंदी वर्णमाला के स्वर के बारे में। वो ध्वनियाँ जो स्वतंत्र रूप से बोली जाए। परंतु जिनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से न होकर मात्राओं के रूप में हो, स्वर कहलाते हैं। हिंदी में स्वरों की संख्या ग्यारह है, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। यह हिंदी के ग्यारह स्वर हैं। और उसके बाद आता है स्वरों के मुख्यतः दो भेद होते हैं। नंबर एक पे है ह्रस्व स्वर।
नंबर दो पे है दीर्घ स्वर।